2020 की आप्टेक्स क्रियेट होंगी बाइडन चाइनीज प्रीमियर ली यह सारे लोग आ रहे हैं आपके नजर में वट दिस मीन फ़र इंडिया और इंडिया जो है वो अपना कल्चरल डिस्प्लेय भी कर रहे हैं के रेलःवें प्रडेक्स की युएस युनाइटि डरिफ एंडिया यरेंट एंडिया मिलके एक ऐसा रेलवें ट्राक्स ऐसी रेलवें लाइन जो है बनाने जा रहे ऐसा जबरदर प्रजेक्ट लाउंच करने जा रहे हैं जो कि इंडिया को मिडल इस्ट और मिडल इस्ट को इंडिया से कनेक्ट करेगा अगर इमरान खा होता है यह G20 किया G20, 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 G14 यह सारे जलास इदर ही होने थे लेकिन पाकिस्टान तो G20 का मेंबर ही नहीं है रेल कनेक्टिवीटी का जो जमाना है वो इंडिया में बहुत जादा जो है पापूलर होता चला जा रहा है रेल कनेक्टिवीटी बड़ेगी इंपोर्ट एक्सपोर्ट बड़ेगा इसके साथ इंडिया की वर्ट बड़ेगी इंडिया का पैसा जो है पावर्फुल होगा अपयात जाता है, भारत चाहिना और पाकिस्तान को दरकिनार को कर थे साथ मिडल अीच्ट के लिए बारत की बढ़ती तागत पकिस्तान के लिए बहुत बड़ा कत्रा है, पाकिस्तान तो कभी तरक्षी नहीं कर सकता पाकिस्तान तो अपने अबू चीन की नीचे दब चुका है क्योंकि जिस तरह से चाइना अपना बी यार आई पी ओ के और गौदर में हो करके गुजार रहा है उससे बलोच काफी ज़्यादा नाको से और बलोच इस्तान के लोग वाई रोजे उस पर हमले भी करते हैं जिससे चाइनीज इंजीनियरों की मौत भी हो जाती है मैं वो देख रहा था कि जब चाइनीज प्रीमियर यहां बाकी लोग आ रहे थे तो वो उनको एक खास बूत पर लेके जा रहे थे जहां पर बचियां जो हैं वो सिंगिंग ठोरी थी टैंस हो रहा था कल्चरल ड्रेस पहना हुआ था और बलकि खास तो पर जो मैं मैंनियू द लोग अपने कल्चिल डिशी बनाती हैं युनिवर्सली एक्सैप्टिड डिशी होती है। बहुती हैं इंडिया अपने वुचछरी मैंनु का भी बड़ा डिस्प्ले कर रहे हैं किल्चिल डिस्प्ले तो कर रहा है लेकर लाजड़ी वट इस् जिंक के वह अज़िख दिस देखें जी इस तरह के जो फोरम्स होते हैं उनके मिल्टीपल जो है वो फवायद होते हैं जिन मुल्कों में मनाकद हो रहे हैं जाहर है मैन फोकस तो एकनामिक है जो बुनियादी तोर पे चुके ये एक ड्राइविंग फोर्स भी है दुनिया की बड़ी पावरफुल जो एक इकनामिक के वाले से कंट्रीज हैं तो इस हिसाब से तो एकनामिक है उसके जो बेनिफिट्स हैं जो दुनिया के साथ ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के रास्ते खुलते हैं ये सारी चीज़े हैं लेकिन इतना ही इंपार्टन जो है वो जाहर है एक तरह का जो कल्चिरल इसी मुल्क में जहां हो रहा है उसका जो इंट्रोड़क्शन है तो वीजिटर्स और जो गेस्ट आ रहे हैं और जो पार्टिश्पेंट हैं चुके जाहर है कि बनियादी दोर पे कल्चिर जो है एक इंपार्टन आसपक्ट है लाइफ का जिसमें फूड है लेबास है आपक डिवलप होता है किसी न किसी तरीके से जिसमें कल्चिरल कंट्रिबिशन जो है वो जएदा होता है तो इस असाब से मैं समयता हूं कि वो मोके से एक फाइदा उठाया जा रहा है जो इस तरह के जो इवेंट हैं वो मनाकट किये जा रहे हैं तो रहार स्वाल इसमें जो है कि पाकिस्तान इसमें शामल नहीं है तो जाहर है कि इसमें तो बहुत बातें हो चुकी है पाकिस्तान के इसमें ना शामल होने से अगर इस दुनिया में किसी को नुकसान है तो उसर पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम है वाइद जी आप कह सकते हैं नेट शल में विदोट एनी जो है वो एजिटेशन के तो वो तो उन्होंने अपना नुकसान किया अपने पाउं पे कलाडी मारी है लेकिन जहां तक इंडिया का तरलक है मैं समयता हूं कि इंडिया जो है वो इससे पूरा-पूरा फाइदा उठा रहा है और अभी तो ये एक इवेंट नहीं है बलके इस इवेंट के बतन से आगे कहीं इवेंट जो है वो पूरे पूरे डेलिगेशन साथ आते हैं एर मुलक के उनके माशी माहिरीन साथ होते हैं कैल्चिरल जो अताशी जो इस तरह के लोग होते हैं साथ में तो वो फिर बहुत सारे चीज़ों के ये चीज़ें भी इसका एकसा होती हैं तो उस अवाले से अगर देखा जाए तो ये जो इसका कल्चरल पहलू ये देखा रहे हैं ये गज़श्टा कहीं सालों से क्या बलके शुरू से इंडिया की पालिसी रही है कि अपनों जो भी कल्चर है उसको किसी न किसी तरीके से आई इंटरनेशनल फोरम पे जिसमें आपने शुरू से देखा होगा राइट फ्रम 1947 के इंडियन लीडर्शिप जो है वो बाकाईदा एक चीज़ पर इतफाक उन्होंने किया हुआ है मसलों हमने इंटरनेशनल किसी दोरे पे जाना है डेलिगेशन से मिलना है या किसी को होगा और उसके लिए जो इंडियन म्यूजिक है या डांस है जो जो दीगर कैल्चरल आस्पेक्ट है उनको कैसे पेश किया जा रहा जाएगा तो इस हसाब से उनका मैं समयता हूं कि शुरू दिन से कंसिस्टेंट पालिसी है कैल्चरल पालिसी जिसको आपके वाइव जो है है किलां तो मेरे हैमें वो लोग ठीक थे ते पाकिसान वनने कि मुहलपी है कि अगर मेरे खिया में अगर आज अगर वोट कास्ट हो और हम किसी भी मुलक के है कि इन्डिया के लिए वोट कास्ट कर देंगे इंडिया चार्प चलब आ इंज्यार nationalनां में फिलु नहीं दीए अभी एक अनौस्मेंट किया है कि अमेरिका, सौधिया अरब और युनाइटेड अरब एमिरेट्स और इंडिया मिलके एक रेलवे लाइन बिचाएंगे जो इंडिया को मिडल इस से कनेक्ट करेगा इसका उनको कितना अभी मिटिंग 9-10 को होने उससे पहले इतरी बड़ी अन कि में देखा सबसे पहले आरब पती के पिर करोड़ पती अप लागवते पी जा रहे हैं और ब्रेन बीट्रेंट हो रहा है रहे हैं आपने चार पचे हैं यहां से मास्ट्र किया आर गोई अबरोड देयर गोई अबरोड वड़ साम उफ तेम हैं लेफ्ट जो सम अव तेमा एक रेडी वान वे बच्चों को रोटी निखला सकता है एक 25 रुप्य का अंडा लेने जाओ तो अंडा नहीं लेग सकते है तीन सो रुप्य दरजन है एक बच्चा मेरा कहता है बुझे रोजान अंडा दे और मैंने पढ़ना है और मैं उसको बच्च में गया हूं दुकान प खाएं और स्कूल जाएं अब बच्चों को पर अंडे की जरूरत है यह आप बताएं बिल्कुल परटीन की जरूरत है बस बड़ी अफसोसनाक बात है सर आप आएं आप से बात करेंगे आप आ जाएं हम काम करते नहीं दिखाई दे रहें इसकी बड़ी वाज़ा हम खुद नहीं करनी हैं उनकी तरकी को अब हम नहीं रोक सकते उन्हें अब पहले था भी पाकिसान के साथ दुश्मनी यह हमारे पर जया कारे थे अब उन्हों ने छोड़ दिया पता भी पाकिसान खुद ही डूब रहा है उसकी अपनी मसीबते इतनी ज्यादा खुद ही गिर जाएं उन्होंने देखना है नहीं बास उनका भी यह सिर्फ तरकी करनी है और मुझे ऐसा लागिरा भी अगले 10-15 साल में एशिया का सबसे जो तरकी पिदिन मुलक होगा वो इंडिया ही होगा उसको इससे कोई नहीं रोक सकता तो दोस्तों जिस तरह से चाइना पीयो के और गौा प्रोजेक्ट वो जारी रखे हुए हैं भारत ने भी कई वार चाइना को चेताव नहीं दे दिया क्योंकि भारत इस प्रोजेक्ट से काफी ज़्यादा नाखुस है क्योंकि ये गैर कानूनी तरीके से पाकिस्तान ने जिस जमीन पर कबज़ा किया हूँ उससे गुजरती है साथ ही भारत जिस तरह से अपना मिडल इस्ट में रेल प्रोजेक्ट को सुरू करेगा उससे पाकिस्तानियों की चीखे निकली हुई है क्योंकि भारत की बढ़ती तागत पाकिस्तान के लिए काल है क्योंकि पाकिस्तान खुद तो तरकी नहीं कर सकता पाकिस्तान के पास इ यदि आप चैनल पर नेचान को सब्सक्राइब करें व्यूटियो पसंद आए तो लाइक करें कमेंट करो सेयर करें जैहन वंदमात्रम